हे पुटीज, वालकम बैक टू मैं चैनल महकता जायका, कैसे हैं आप सब, होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे, आज मैं आपके बीश में बहुत ही क्विक, चौमा सा स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ, इसके स्पेशल क्वालिटी ये है, किसे आप सबजी की तरह भी सर्व कर सकते हैं, और स्टार्टर की तरह भी, बनाना के हेल्थ बैनिफिट्स की बारे में तो आपको पता ही होगा, ये हमारे इम्म्यून सिस्टम को बहुत ही हेल्दी बनाता है, एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होता है, वजन गटाने में हल्पुल होता है, सिस्टम को ये ठीक करता है, तो आईए शुरू करते हम ये रासिपी बनाना, उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले अब सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर से दबा दें, ताकि न्यू रासिपी अप बनाना को पील आप कर देंगे, इसकी स्किन थोड़ी सी थिक रहती है, इसे अच्छे से पील आप कर देंगे, कटने के बाद में बनाना थोड़ा ब्लाक हो जाता है, तो उसे हम एक प्लेट में पानी ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा सॉल्ट और नीम्बू की कुछ ना लिये हैं, आप अपने हिसाब से कॉंटिटी अजस कर सकते हैं, अब इसे हमें यह यहां मैंने सॉल्ट टाइट कर दिया है, बिल्कुल थिन स्लाइसेश करनी है, आप चाहें उस शेप में कट कर सकते हैं, अगर स्टाटर के रूप में बना रहे हैं तो उसके और भी कर सकते हैं यहां मैंने राउंड स्लाइस करें हैं आज मैं सब्जी बना रही हूँ तो छोटे श्लाइस करें हैं अगर आप स्टार्टर के रूप में दे रहे हैं तो आप एकदम लंबे-लंबे स्लाइस करके दीजेगा तो बहुत ही अच्छे लगेंगे इसे नीबू और नमक वाले पानी में डाल दिया है अब यहाँ एक पैन में हम ऑईल अट करेंगे ऑईल थोड़ा सा ज्यादा लगेगा दर उसमें राई डालेंगे डीइंग डाला है जीरा डाला है और करीपता अट किया है करीपता का बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा ग्रीन जली है यह बनाना डाल दिया है यहां मैंने साबुत दनिया बीड दाला था इसमें थोड़ा सा उसका फ्लावर भी बहुत अच्छा हैगा तो भी आट कीजिएगा अच्छे से टॉस्कर देंगे इसमें अब मस्टर्ड ऑईल का यूस करेंगे तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा हैगा उसदेर के लिए इसे दोनों दरब से फ्राइ करना है मसाले हम बाद में आट करेंगे नहीं तो जो सबजी में मसाले डालेंगे तो जल जाएंगे अब इसमें सॉल्ट आइड किया है टर्मरिक पाउडर आइड किया है यह दोनों मैक्स करके कुछ दिर के लिए हम इसे पकने के लिए डगकर डगकर रख देंगे इसमें आइल की कॉंटिटी थोड़ी सी जादा रखिएगा नहीं तो फिर जो कच्चा केला है वो गरम गरम खाएंगे तो सॉफ्ट लगेगा ठंडा होने के बाद में वो गले में अटक सकता है तो आइल की कॉंटिटी आप पूरी लीजेगा अब इसे कुछ देर के लिए डगकर पकने दिया है हमने यह बनाना सॉफ्ट हो गया है अब यहां इसमें एड करेंगे हम रैड चिली पाउडर यहां मैंने कश्मीरी रैड चिली पाउडर एड किया है थोड़ा सा तीखा कम होता है और जो लोग तीखा खाते हैं तो इसमें जो रैड चिली पाउडर स्पाइसी वाला है वो एड कर सकते हैं अगर आप सब्जी बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा तीखा ही अच्छा लगेगा और अगर आप स्टार्टर के लिए बना रहे हैं तो उसमें मैंना कश्मीरी राट चिली पाउडर आड़ किया है उससे आपका काम हो जाएगा आप चाहो तो इसमें ब्लाक पेपर पाउडर और सॉल्ट आड़ कर सकते हो चाट मसाला आड़ कर सकते हो जैसा फ्लेवर आपको पसंदे वैसा आड़ कर सकते हो और अगर हम सब्जी इससे बना रहे हैं तो सब्जी थोड़ा सा स्पाइसी ही अच्छा लगेगा तो उसमें बहुत ही जल्दी क्वेक ये सबजी बनकर तयार हो जाती है जब भी आपका मन करें तो आप ये बनाकर खा सकते हैं आप इसे फ्रैंस फ्राइज की तरह भी लॉंग पीसेज में कट करके फिर इसके फ्राइज भी बना सकते हैं वो भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये लीजे हमारी सबजी बनकर तयार है तो कैसी लगी आपको मेरी आज की रासीपी अगर अच्छी लगी तो जल्दी जल्दी से सब के साथ शेयर कर दीजे और एक लाइक का बटन जरूर से दबा दीजे थैंक यू मिलते हैं नए वीडियो में नई रासीपी के साथ बाबाई अबबाई एक लाइक कर दो एक बटाम पर लाइक के साथ बाबरा रमार देड्या हैं